एक और नई वीडियो में आप लोग का फिर से स्वागत है। सो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक नई प्रोजेक्ट के बारे में अपडेट देने वाला हूँ। ब्रिज ग्रुप का एक नया Affordable लॉन्च होने वाला है सेक्टर 88A के अंदर। आपको जो यहाँ पे ये लैंड दिख रही है, ये पूरी लैंड इनकी है और इसके साथ में जो इस साइड पे है थोड़ी लैंड यहाँ पे भी है। मतलब टोटल अगर लैंड की बात करो तो यहाँ पे ब्रिज ग्रुप के पास टोटल पंद्रह एकड़ लैंड है, बट अभी जो वो लॉन्चिंग करेंगे वो सिर्फ छः एकड़ की लॉन्चिंग करेंगे जो इस लोकेशन पे आने वाली है। मतलब ये जो ब्लू टिन शेड आपको दिख रहा है यहाँ पे वो लॉन्च करेंगे छः एकड़ का। तो अपडेट दे दूँ इसके बारे में कि ये Affordable हाउसिंग के अंदर लॉन्च करने वाले हैं। प्लॉट भी आएगा यहाँ पे, बट प्लॉट आएगा डी डी जे वाई के अंदर और प्लॉट अभी नहीं आएगा, प्लॉट में टाइम है, बट अभी ये करेंगे Affordable लॉन्च। Affordable के अंदर आपको 2BHK और 3bhk के ऑप्शन मिल जाते हैं। साइजेस काफ़ी अच्छे हैं। साइजेस वगैरह के लिए आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो, नंबर है, आप कॉल करके मुझसे कंफर्म कर सकते हो। लोकेशन के बारे में आपको थोड़ी बहुत चीज़ें एक्सप्लेन कर देता हूँ, आसपास क्या क्या चीज़ें। सबसे पहले बात करते हैं द्वारका एक्सप्रेसवे, जो कि गुड़गांव की अभी सबसे एक जो चर्चित चीज़ है वो है कि एक्सप्रेसवे कितनी दूर है यहाँ से। ये आपको लैंड रही, इसके सामने ही चौबीस मीटर का रोड लगता है, सेक्टर चौबीस मीटर का सेक्टर रोड है, सेक्टर डिवाइडिंग रोड यहाँ पे नहीं है, वो पीछे है, उसके बारे में बाद में आ, आते हैं। पहले बताता हूँ, ये हो गया आपका लैंड, ये हो गया, फिर पीछे ये ब्लू टिन शेड, इधर ये हो गया। अब सामने की साइड जो आपको ये फ्लैग दिख रहे हैं, ये सारे फ्लैग हैं वाटिका के। ये फ्लैग में है वाटिका की प्लॉटिंग करने वाले हैं, जल्दी करेंगे वो भी, ऑलमोस्ट लॉन्च कर भी दिया होगा जब तक ये वीडियो आएगा, आई थिंक लॉन्च कर देंगे। सामने जो आपको दिख रहा है यहाँ से 800 मीटर की दूरी पे आपको मिल जाता है द्वारका एक्सप्रेसवे। मतलब 800 से 1 किलोमीटर के बीच में आपको द्वारका एक्सप्रेसवे यहाँ से डिस्टेंस पड़ता है। मतलब इस साइड से अगर आपको द्वारका एक्सप्रेसवे जाना है तो 800 से 1 किलोमीटर के डिस्टेंस पे आपको द्वारका एक्सप्रेसवे मिल जाता है। तो लोकेशन में आई डोंट थिंक कि कोई प्रॉब्लम होने वाली है आने वाले टाइम में, क्योंकि आसपास की अगर बसावट की बात करता हूँ, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, ये है एक्सप्रेसवे। एक्सप्रेसवे के स्टार्टिंग पे जो है रहेजा ग्रुप है और अपना ये आ जाता है वाटिका ग्रुप। रहेजा ग्रुप का भी बिल्कुल 88A में ही है फ्रंट साइड में, वहाँ पर भी वो जल्दी लॉन्च करेंगे। और ये अपना आ जाता है 88 यहाँ पे वाटिका। और उस साइड जो आपको ये वाइट वाले फ्लोर्स दिख रहे हैं, ये वाले वाटिका के already ready to move in floors हैं, वो भी लग्जरी फ्लोर्स आते हैं। मतलब उसमें भी सत्तर पचहत्तर लाख से स्टार्ट, मतलब सत्तर लाख से स्टार्ट हो जाता है बेसिक कॉस्ट, उसके ऊपर से अदर चार्जेस भी होती हैं। फिर इसके पीछे की साइड अब हम जाते हैं तो इसके पीछे अब आपको दिखेगा इस प्रॉपर्टी के जस्ट बैक साइड पे एटीएस ग्रुप का मैरीगोल्ड प्रोजेक्ट, जिसकी पोजीशन अभी इस साल आपको लास्ट तक मिल जाएगी। ये भी लग्जरी प्रोजेक्ट है, ये आता है बैंग ऑन साठ मीटर की रोड। अब इस प्रोजेक्ट का सबसे बड़ा बेनिफिट मैं आप लोग को एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ से एक किलोमीटर आप मान लो, एक किलोमीटर का मतलब वैसे तो है 800 से 900 मीटर, बट एक किलोमीटर मान लेते हैं, 100 मीटर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक किलोमीटर पे आपको मिल जाता है द्वारका एक्सप्रेसवे, इस वाली साइड जाते हैं तो। और अगर पीछे की साइड जाएं, जैसे अपर द्वारका एक्सप्रेसवे अगर आपको जाना है, अपर द्वारका एक्सप्रेसवे पे अगर आपको जाना है तो यहाँ से सिर्फ और सिर्फ 100 मीटर की, 100 मीटर भी नहीं है, 50 मीटर ये लैंड है और वो अपनी रोड है, सेक्टर रोड है।
सेक्टर डिवाइडिंग रोड बेसिकली इसको कहते हैं। साठ मीटर की रोड बेसिकली गवर्नमेंट तब बनाती है जब उनको सेक्टर डिवाइडिंग रोड करना होता है। मिनिमम साठ मीटर रिक्वायर्ड होती है सेक्टर डिवाइडिंग रोड के लिए, उससे वाइड तो आप पचहत्तर भी कर सकते हो, डेढ़ सौ भी कर सकते हो, तो वो पड़ जाता है सौ मीटर। तो लोकेशन इसकी बहुत अच्छी निकल के आएगी आने वाले टाइम में कि पीछे आ जाता है आपका इसका साठ मीटर का रोड और फ्रंट साइड पे जो है आपका आ जाता है डेढ़ सौ मीटर की वाइड रोड। अभी सर्विस लेन वगैरह मैंने एड इन नहीं किया है, उसके अगर सब कुछ एड इन करके बताऊँ तो वो है दो सौ मीटर की रोड और ये पीछे वाली जो आपको दिख रही है ये चौरासी मीटर की रोड। तो लोकेशन में आई डोंट थिंक कि कोई आपको डाउट होने वाला है। ये लैंड है और ये लैंड है और आसपास की प्रॉपर्टीज देखो, पीछे आ गया ए टी एस मैरीगोल्ड आ गया। फिर इस साइड बात करें तो ये जो आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन, वो आप साइट विजिट करोगे तो उसमें एक्सप्लेनेशन आपको ज़्यादा अच्छे से मिलेगी। वैसे मैं आपको ऊपर ऊपर एक चीज़ें बता देता हूँ। ये जो पीछे आपको दिख रही है यहाँ पे, ये जहाँ पे मेरी उंगली है, यहाँ पे आ जाता है अदानी ग्रुप का आंगन प्रोजेक्ट है। Affordable housing है, उसमें one B H K two B H K है फ्लैट, उसमें 3bhk के ऑप्शन नहीं मिलते। फिर इस साइड अगर देखें तो ये जो प्रोजेक्ट आपको दिख रहा है ये आपका है गोदरेज ग्रुप का ओसिस प्रोजेक्ट है, ओसिस और आइकन ये प्रोजेक्ट है गोदरेज का। और इस साइड जो ये आपको चार टावर बने हुए दिख रहे हैं ये है आपका आशियाना ग्रुप का सेंटर कोर्ट प्रोजेक्ट, जो कि अभी आशियाना के पास फंडिंग नहीं होने की वजह से ये एक्चुअली थोड़ा सा रुका हुआ है, क्योंकि उसके पास फंडिंग की थोड़ी सी इशू है। और इसके जस्ट बाहर की साइड आपको आ जाता है फिर अपना सिग्नेचर का जो लॉन्च होने वाला है। तो इसकी लोकेशन भी काफ़ी अच्छी है। सिग्नेचर तो पटौदी रोड पे है, बैंगोन, जिसको पटौदी रोड पे नहीं चाहिए, जिसको चाहिए कि मुझे एक्सप्रेस से डायरेक्ट कनेक्टिविटी मिले और मैं उस भीड़ भाड़ में नहीं जाना चाहता पटौदी रोड वाली, तो वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। क्योंकि मैं ये कह रहा था कि आपको मेरे हिसाब से इससे अच्छी लोकेशन अगर two B H K three B H K express way के पास चाहिए तो आई डोंट थिंक कि आपको इससे अच्छी ऑप्शन मिल सकती है। अगर इसकी बात करूँ मैं एक्सप्रेस वे से तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, एक किलोमीटर के अंदर अंदर पड़ेगा, है तो वैसे सात सौ से आठ सौ मीटर, बट दो सौ मीटर ज़्यादा ले लो कोई बात नहीं, एक किलोमीटर ज़्यादा आपको नहीं पड़ेगा। आप गाड़ी से भी काउंट करके देख लेना, एक किलोमीटर ज़्यादा आपको नहीं पड़ेगा। आसपास की प्रॉपर्टीज़ ऑलरेडी डिलीवर्ड प्रॉपर्टीज़ हैं, ये आपका अभी बन के मिल जाएगा। ये जो आपको दिख रहा है ए टी एस का मैरीगोल्ड, ये अभी कुछ इस साल के एंड से पहले पहले बन के मिल जाएगा। तो लॉन्च जल्दी होने वाला है, आप प्लीज़ स्क्रीन पे जो नंबर आ रहा है आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जो भी डिटेल्स चाहिए मैं आपको डिटेल्स फॉरवर्ड कर दूंगा। और प्रोजेक्ट जल्दी लॉन्च होने वाला है, तो जिसकी भी जो भी क्वेरीज है लॉन्च होने के पहले आप लोग क्लियर कर लो, ताकि लॉन्च होने के टाइम पे आप लोग जल्दी जल्दी में गलत डिसीजन ना ले लो। तो लॉन्च होने के पहले आप लोग क्लियर करो चीज़ें। अगर सॉर्ट आउट होती हैं चीज़ें कि नहीं मुझे समझ आ रही है तो डे वन पे अप्लाई कर लो, तो हमें भी प्रॉफिट हो जाएगा, आपको भी प्रॉफिट हो जाएगा। जो एक्स्ट्रा बेनिफिट्स है वो मैं आपको ऑलरेडी मैंने पिछली वीडियो में एक्सप्लेन किया था और एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा कि अगर मेरे से परचेज करते हो तो क्या बेनिफिट मिलता है। तो एक छोटा सा अपडेट था। चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके आप अपने थॉट्स बता सकते हैं। किसी को भी जानना हो कि एक्स्ट्रा बेनिफिट मेरे से परचेज करने का क्या है तो वो आप मुझे मैं व्हाट्सअप कर सकते हो।
तो अभी वीडियो के लास्ट में जो लोग यहाँ तक वीडियो देखा है उनके लिए एक बोनस पॉइंट मैं देता हूँ कि मैं आप लोगों को मतलब जिस तरीके का आपको स्क्रीन पे मैप दिख रहा है, स्क्रीन स्क्रीन पे जो मैप है इसके थ्रू मैं आप लोग को बेसिकली एक्सप्लेन कर देता हूँ कौन सी रोड कहाँ पे क्या चीज़ें हैं। तो सबसे पहले प्रोजेक्ट की अगर लोकेशन की बात करूँ तो आपको बीच में एक डॉट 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 करके येलो कलर दिख रहा होगा, ये बेसिकली अपने साइट की लैंड है, ब्रिज ग्रुप की जो लैंड है ये यहाँ पे आती है। और ये जो वाइट लाइन उसके ऊपर दिख रही है ये है 24 मीटर का सेक्टर रोड।
जो कि डायरेक्ट रेड वाली लाइन से आ रहा है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे सबसे चौड़ी रोड कौन सी है। तो सबसे चौड़ी रोड है आपको राइट साइड पे, बिल्कुल राइट में आप देखोगे तो एक पिंक लाइन दिख रही है, ये है अपना द्वारका एक्सप्रेसवे। फिर उसके बाद इससे चौड़ी रोड आती है 75 मीटर रोड। तो अगर आपको लेफ्ट हैंड साइड कॉर्नर की साइड रोड दिख रहा हो, एक रोड आ रहा है ऊपर की साइड से, एक जा रहा है लेफ्ट को साइड, लेफ्ट की साइड जा रहा है या आ रहा है, कुछ भी कह सकते हो आप। तो जो ऊपर की साइड आ रहा है ये अपना आ रहा है कॉन्शियन 99 के पास से, या आप कह सकते हो परीना लक्ष्मी, उसके पास से ये सामने से रोड आ रहा है। एटीएस मैरीगोल्ड पे आके ये रोड बेसिकली दो पार्ट, तीन पार्ट में चला जाता है। एक तो आप यहाँ से लेफ्ट लेके द्वारका एक्सप्रेसवे पे सीधा जा सकते हो, जो रेड कलर की लाइन मैंने दिखा रखी है, इससे लेके आप सीधा चले जा सकते हो द्वारका एक्सप्रेसवे के ऊपर। एक आप सीधा सामने अगर जाना चाहो तो सामने वाली रेड लाइन को पकड़ के भी आप जा सकते हो सेक्टर 89 या मानेसर, मानेसर तो राइट में हो जाता है, मानेसर नहीं, बेसिकली सेक्टर 89 जा सकते हो, या डीपीएस स्कूल सेक्टर 84 जा सकते हो, या कमर्शियल सेक्टर 88 में जा सकते हो। तो सामने वाला रेड लाइन ही हो गया। और जो आपके लेफ्ट हैंड साइड पे जो ब्लू लाइन दिख रही है, ये बेसिकली वो ब्लू लाइन है जो वाटिका 7 पॉइंट के सामने से होते हुए और इस मार्केट 89 के सामने वाली रोड पे जाके मिलेगा, जिस रोड पे आज के टाइम पे एमआरजी का द बैल्कनी और अल्टीमस बना हुआ है, ये उस रोड पे जाके मिल जाएगा। और जो बिल्कुल इस साइड पे दिख रहा है, जैसे आपको यहाँ पे साइड पे, मतलब अगर आपने ध्यान से देख रहे होगे तो आपको यहाँ पे गोदरेज ओसिस भी लिखा हुआ दिख रहा होगा और अमीरा राइस मिल दिख रहा होगा। अमीरा राइस मिल यहीं पे आ रहा है सिग्नेचर अपना। अमीरा राइस मिल के सामने जो रोड है वो है पटौदी रोड, जिसकी ऑलरेडी मैंने मार्किंग की है। तो पटौदी रोड भी अब almost almost 75 metre road, मतलब ऑलमोस्ट क्या 75 मीटर रोड तो अप्रूव हो ही गया है। मतलब टोटल अगर बताऊँ सर्विस लेन के साथ तो 100 मीटर की वो भी रोड अप्रूव हो चुकी है। उसमें भी काम जल्दी स्टार्ट हो जाएगा, अभी स्टार्ट हुआ नहीं है बट आने वाले टाइम में बहुत जल्दी उसमें भी काम स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर लोकेशन की आपको बताऊं तो लोकेशन काफ़ी अच्छी लोकेशन है। बेटर तो मैं एम, अ, उससे नहीं, सिग्नेचर से बेटर नहीं कहूँगा, बट देखो सिग्नेचर में निकलने के चांसेस आपको भी पता है इन रियलिटी क्या है। तो मेरी पर्सनल प्रेफरेंस होगी अगर आप लोगों को एक घर चाहिए जो कि टाइमली तो मैं देखो नहीं बोलूँगा डिलीवर करने का, बट एक साल अगर वेट कर सकते हो एक्स्ट्रा तो आप इस बिल्डर के साथ जा सकते हो, क्योंकि अब पेमेंट प्लान भी कंस्ट्रक्शन लिंक पेमेंट प्लान है। अब पेमेंट प्लान ये वाला नहीं है कि बिल्डर बनाए नहीं बनाए बट पेमेंट, अब वो सिस्टम नहीं है। अब अगर बिल्डर नहीं बनाता है तो आपको पेमेंट देने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये पेमेंट प्लान की वजह से आप इस प्रॉपर्टी के साथ भी जा सकते हो। तो लोकेशन में कोई डाउट नहीं है, लोकेशन आपको साइड से, वो तो मैंने वीडियो में भी एक्सप्लेन किया हुआ है, साइड से एक्सप्रेस वे टोटल 800 से 900 मीटर के डिस्टेंस पे आता है, और जो अपना सिग्नेचर है सिग्नेचर से भी सेम डिस्टेंस पे आता है। बट इस साइड का बेनिफिट क्या है, इस साइड के चारों साइड लो राइज कंस्ट्रक्शन होगी, इस साइड के चारों साइड कोई भी हाई राइज प्रॉपर्टी नहीं आ रही है।
तो ये आप लोगों को एक छोटा सा बेनिफिट मिल सकता है। तो ये एक छोटा सा बोनस था, जो जो लोग लास्ट तक वीडियो देख रहे थे उनको ये बोनस मिल गया है। अब आगे मैं वीडियोस में इसी तरीके से लास्ट में बेसिकली लोकेशन समझाया करूँगा, बट अभी तो मैं बेसिकली सिर्फ एक फिक्स्ड जगह पे लोकेशन समझा रहा हूँ। आने वाले अगले नेक्स्ट वीडियोस में बेसिकली मैं जूम इन करके चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा। तो ये एक छोटा सा वीडियो था। अगर आप चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके आपके जो थॉट्स हैं, जो चीज़ें मुझे अपनी सुधारनी चाहिए, आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताओ। तो मैं उस जैसे अभी जो मैंने ये मैप वाला सिस्टम किया, ये आप में से किसी ब्रदर ने मुझे सजेस्ट किया था तो मैंने ये किया है। तो thank you for watching this video. Channel पे नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपने थॉट्स बता सकते हैं। Thank you so much.